ग्यारा मैं उन्निस्सो अर्टीज को राजस्थान के सीकर में जन में श्री अगरवाल अपने दादा जी श्री पन्ना लाल जी शोभा सरिया के दुलारे थे और अपने माता पिता श्री बैजनाद जी शोभा सरिया एवं श्री मती छोटी देवी के आग्याकारी संतान थे एक मेधावी छात्र होने के कारण शिक्षा के महत्व को समझते थे इन्होंने वर्ष 1903 में एक साथ नौवी और दस्वी उसके बाद 1954 में एक साथ ग्यारवी और बारवी पास की सभी मुश्किलनों से लड़ते हुए सफलता पूर्वक कैलकटा युनिवर्सिटी से 1957 में इन्होंने ग्रेजुट की उसके बाद 1960 में कानून के डिगरी प्राथ की फिर वे अपने पिता श्री मेजनाची शोभा सरिया के साथ बिनोध होजरी में शामिल हो गए या यान खरीड, कपड़ा बनाने, सिलाई और डिजाइनिंग का प्रारम्भिक चरण था अपर पस्यूशन 1957 में, आपो बनाने बनाने की शुटा सरी बनाने का इन्ट ग्राद सरी इन्हों लेकिन में अपने का बनाने का बनाने का मेरे को अपने का मनुट ने चाहिए तो at that age of 17, I started Binov Doshiyari in Dharaparan Antigore Street. मैं को लेज से आता था, वो भी किताब रखके, हम लोग खाते थे, पहले तो अंगनावना साफ करते थे, पोचा लगाते थे, गद्धी चानाते थे, तिर अपना थान वजन किया, कटी वजन किया, ऐसे ही काम चालो हुआ. शुरुवाती दिन बहुत चनौती पूर्ण थे, और धीरे धीरे व्यवसाय को विक्सित करने के लिए अथक प्रयासों की आवश्यक्ता थी. इतनी बड़ा ये मुकाम हाचिल किया है, इसके लिए बहुत मैनत करनी पड़ती है, उन्होंने बहुत की है, ये जो टेबल कुर्सिया आप देख रहे हैं, मेरे बड़े भाई साब यही बैठते थे, यार, मेरा छोटा भाई कुनी बैठता था था, उदर में रमेश भाव जो बैठते थे, उदर में जो मरामदा है, उदर में कटिंग होती दियम लोगों की, कडर गंजी काड़ते थे, वो मर्यादा पुरसोत्ता में, मर्यादा के बाहर नहीं जाते हैं, निकी में तो राहस्तान से आय था नाइंटे शिट्टू में, कि स्कूल में जो दाकिला दि जिखाया, कैसे मार्केट में जाना है, कैसे परडक्सन करना है, कैसे मार्केट के माल की चेटिंग करनी है, तो जो भी प्यापार के जितने भी बूर है, उन्होंने मेरे को सिखाया, इसको अपने बोलते हैं, गोट फादर, इसमाई गोट फादर, रूपा की जो आज जो मार पार्केट के इंदर में जो पोजिशन है उसका जो मनत, आइडिया, पुरा कंटिविशन वैसा प्यार दरवाला का है। 1968 में रूपा अस्तित्व में आई और 1985 में देश की पहली ओर्गनाइजड होजेरी ब्रैंड रूपा एंड कंपनी लिमिटेड बनी। कस्टमर साटिसफैक्शन और क्वालिटी आज भी इस कंपनी की ताकत रही है। करियर की शुरुआत से ही इन्होंने मुनाफे का एक हिस्सा सामाजिक उदेशों के लिए रखा। पिर हम लोग ने नाइन्टी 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 नाइन में कोलेज शीकर में इन्जिजिंग कोलेज चालु किया। करियर करते हैं। निस्वार्थ परोगकारी योगडान के कारण श्री पी आर अगरवाल को कई संगटनों द्वारा विदेवत संबानित किया गया है जैसे 1992-94 तक सीकर परिशद कोलकाता के अध्यक्षपत पर रहे 2007 में इन्हें भारत चेंबर ओफ कॉमर्स के अध्यक्ष के रूप में मनुनीत किया गया 2011 में श्री अगरवाल को एशिया रीटेल कॉंग्रिस द्वारा आयोजित रीटेल एक्सिलेंस के लिए साथ में रीड और टेलर अवार्डस में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्डस से सम्मानित किया गया 2014 में कोलकाता में कॉलंबिया गणराज्य के मानद वानिच दूद से सम्मानित किया गया 2016 में अखिल भारतिय मारवाडी संग के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचत हुए इन्हें 2016 में The Federation of Hosiery Manufacturers Association of India द्वारा होजियरी उद्योग में उलेखनी योगदान के लिए Lifetime Achievement पुरसकार से सम्मानित किया गया 2018 में इन्हें हिंदी दैनिक समाचार पत्र का प्रभाद खबर्तवारा समाज और नयन हेतू राजिस्थान गौरव सम्मान प्रदान किया गया 2018 में समाज और राष्टर की प्रतिष्था और पद को बढ़ाने के लिए उद्यमिता के खेत्र में उनके अनुकरणिये योगदान हेतू भारत निर्मान एवार्ड से सम्मानित किया गया 2019 में नेटवेर उद्योग के 125 वर्षों के उपलक्ष में आयोजित सम्मेलन में वेस्ट बेंगौल होजियरी असोसियेशन बारा टेक्स्टाल च्षेत में नेत्रित्व, उद्कृष्ट प्रदर्शन और च्षेत्रिय प्रबधन में उद्कृष्टा के लिए हॉल अफ फेम से सम्मानित किया गया जिस व्यक्ति के सहज सरल रिदे में नित्प्रती सेवा, त्याग तथा समाज हित में नवनिर्मान की भावना का उद्वेलन होता है वही व्यक्ति समाज में नामांकित होता है उससे ही समाज यश शिकर पर ससम्माल पीठा सीन करता है ऐसे ही एक सेवा भावी सोच के संभाहक, संपोशक एवं संचेतक हैं श्री पी आर अगरवाल 21 मार्च 2022 को भारत के इस विलक्षन प्रतिभा के धनी को भारत के राश्टबती द्वारा सर्वोच नागरिक पुरसकारों में से एक पदमिश्री से सम्मानत किया गया मुल्प झालम में से एक भारता की दोरा चष्याग चालम